Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके जो वीडियो लेकर आया हूं, देखिए बात करेंगे एक Pharma Stock की। Pharma Stock बहुत टाइम से करेक्शन झेल रहा है। क्या ये रिवर्सल कैंडिडेट है? समझने की कोशिश करते हैं इसके प्राइस एक्शन को, रिस्क मैनेजमेंट को समझेंगे और किस तरीके का प्राइस एक्शन यहाँ पे बन रहा है उससे कुछ सीखेंगे, समझेंगे और प्रॉफिटेबिलिटी और रेवेन्यू को देखेंगे। सारी चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो membership Join Button पर क्लिक करके। सीधे आपको लेके चलते हैं स्टॉक की तरफ। और प्राइस एक्शन के लिए जैसे मैंने आपको कहा ये सीरीज पूरी रेडी है, इसको देखिए, समझिए, सीखिए। बहुत कुछ है लर्निंग के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोज, चाहे इंट्राडे हो या लॉन्ग टर्म की इन्वेस्टमेंट, बहुत ही बेहतरीन वीडियोस आपके सामने क्रिएट कर रखी है। किस तरीके की एनालिसिस है, किस तरीके की अंडरस्टैंडिंग है, उन सारी चीजों के बारे में। लेकिन बात हम करने वाले हैं आज जाइडस वेलनेस की। आपने पहले नाम सुना होगा कैडिला हेल्थ केयर, नाम सुना जरूर होगा आपने। देखिए दस हजार करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, पंद्रह सौ पचास का प्राइस। अब इसका पी रेशियो देखिए बत्तीस का है, मतलब कमाई भी कर रही है company, profit growth, revenue growth है, लेकिन फिर भी स्टॉक काफी टाइम से करेक्शन की मार झेल रहा है। अगर मैं पिछले पांच से छह सालों का नंबर देखूं, उससे पहले तो बेहतरीन नंबर थे ही थे। दो हज़ार बीस में सत्रह सौ करोड़, अठारह सौ करोड़, दो हज़ार करोड़, बाईस सौ करोड़ लगातार ये रेवेन्यू है। प्रॉफिटेबिलिटी अगर आप देखोगे तो देखिए सौ करोड़ से ऊपर ही है और अभी रिसेंटली पिछले दो सालों में तीन सौ नौ करोड़ और तीन सौ दस करोड़ का रेवेन्यू प्रॉफिट आपको देखने को मिल रहा है। तो प्रॉफिट भी अच्छा है, रेवेन्यू का जनरेशन भी अच्छा है। आप पिछले कुछ सालों का अगर नंबर को देखा, प्रॉफिट ग्रोथ, रेवेन्यू ग्रोथ सब बढ़िया है। लेकिन उसके बावजूद ये चार्ट में आप देखिए पीक बनाया है दो हज़ार इक्कीस सितंबर में। चार्ट में ये जो पच्चीस सौ के प्राइस से गिर के पंद्रह सौ के लेवल पर ट्रेड कर रहा है, ऐसा क्यों? आपके मन में क्वेश्चन होंगे। लेकिन इसी चार्ट को आप देखिए जरा छोड़ो यहाँ पे वॉल्यूम के टर्म्स में, वॉल्यूम में पिछले कुछ टाइम में ऐसा लग रहा है कि हाँ कुछ बड़े वॉल्यूम जरूर बने हैं, लेकिन जब ओवरऑल चार्ट की बात करते हो तो ओवरऑल चार्ट में देखोगे तो बेहतरीन रैली आपको देखने को मिली है कि नहीं मिली है। देखिए तो ये स्टॉक हमेशा देखिए हायर हाई हायर लो बनाता हुआ दो हज़ार बारह में अगर इसका लो देखा जाए तो तीन सौ का था और एक बेहतरीन हाई इसने बनाया है। मार्केट कैपिटलाइजेशन दस हजार को, अ, करोड़ के पार पास अभी है। और अब इसको छोटे टाइम फ्रेम पे समझते हैं, रिलेट करने की कोशिश करते हैं। देखिए वीकली चार्ट पे देखते हैं सबसे पहले। सबसे मतलब मैं ये कहूंगा कि ऐसी सिचुएशन अभी है, ये स्टॉक वीकली में बियरिश टेरिटरी में चला गया है, समझ रहे हो इस पार्ट को। लेकिन एक चीज ध्यान देना, बियरिश साइकिल में जरूर है, लेकिन जो मुझे एक चीज इसमें देखने को मिली अभी, तो मुझे ये देखा यहाँ पे प्राइस जो है वीकली पे एक लोअर लो इसने बनाया, लेकिन मोमेंटम लो वाली साइड नहीं दिखा, बल्कि मोमेंटम एक हायर लो की तरफ दिखा, जो कि इसके आने वाले टाइम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा तो नहीं कि अभी इसने चीज दिशा बदल दी है, लेकिन आने वाले टाइम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब ऐसी सिचुएशन होती है तो आने वाले टाइम पे जब इसका बुलिश साइकिल स्टार्ट होता है, जब इसमें मोमेंटम आता है, क्योंकि अभी हम क्या है, हम देखिए अभी लैक बिल्कुल मोमेंटम हमारे पास नहीं है, क्लियरली देखने को मिल रहा है। हाँ, हमारे पास एक सिग्नल है, एक, एक, अ, मैं कहूंगा प्रोबेबिलिटी है कि हाँ एक डाइवर्जेंस मिला है, तो आने वाले टाइम इसके लिए पॉजिटिव होगा। तो जैसे ये पॉजिटिव साइकिल यहाँ पे स्टार्ट होते हैं तो हमें ये दिखेगा कि हाँ एक बढ़िया मजबूती स्टॉक में देखने को मिल सकती है। बट अभी हम क्या है, मोमेंटम में नहीं है वीकली चार्ट में। तो चलिए भाई अब आप देखेंगे तो फिलहाल जब तक हम वीकली चार्ट में मोमेंटम में नहीं है तब तक हम इसको छोटे स्टॉक में देखेंगे कि क्या, छोटे टाइम फ्रेम पे देखेंगे कि कैसी सिचुएशन है। बड़े टाइम फ्रेम में मोमेंटम में नहीं है तो तब तक हम छोटे टाइम फ्रेम पे सीमित रहेंगे। क्यों? क्योंकि छोटे टाइम फ्रेम वाइज अगर हम उसको देखेंगे तो हमारी अपॉर्चुनिटीज उसी हिसाब से होंगी, हमारे रिस्क मैनेजमेंट उसी हिसाब से होगा। क्योंकि डेली टाइम फ्रेम पे मुझे पिछले पांच से सात दिनों का कंसोलिडेशन जो देखने को मिला वो बहुत इंपॉर्टेंट लगा, और वो भी एक बड़ी रैली के बाद। रैली आती है, देखिए लगातार तीन दिन बेहतरीन वॉल्यूम कंसोलिडेशन, फिर एक वॉल्यूम, ये देख रहे हो क्लियरली, और ये सब बुलिश साइकिल स्टार्ट करने जा रहे हैं। देखिए ये प्राइस इस तरीके से है, ये देखिए, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट जगह पे एक पॉजिटिव साइकिल आप डेली के चार्ट पे इसके आरएसआई और एमएसीडी को देख सकते हो। तो ये एक काइंड ऑफ Momentum Box जो हम बात करते हैं वो फॉर्म हो रहा है। देखिए Momentum Box का वन टू थ्री, शेयर का नाम जाइडस वेलनेस, देख सकते हो। प्राइस क्या है पंद्रह सौ पचास, स्टॉप लॉस अवेलेबल fourteen hundred twenty five, deep stop loss ये देखिए। तो सब चीज तैयारी हो रही है। अब हम बात करेंगे रिस्क मैनेजमेंट की। देखिए रिस्क मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। रिस्क मैनेजमेंट क्यों इंपॉर्टेंट है? ये अपनी कैपिटल को बचाता है। तो मान लो मैं इसको पंद्रह सौ पचास पे बाई कर रहा हूं, मेरा स्टॉप लॉस है, राउंड ऑफ की फिगर लेंगे चौदह सौ पचास या चौदह सौ पच्चीस, यानी कि कितना हो गया ऑलमोस्ट एक सौ पच्चीस। मैं डीप स्टॉप लॉस की बात कर रहा हूं, इमीडिएट स्टॉप लॉस आपके पास यहीं पे है पंद्रह सौ के आसपास, तो पचास पॉइंट का हो गया। यहाँ पे कितना एक सौ पच्चीस पॉइंट का, मैं चलिए एक सौ पच्चीस पॉइंट वाला स्टॉप लॉस लेके चलता हूं। तो अगर आप दस शेयर यहाँ पे खरीद रहे हो तो आपका लॉस कितना हो गया, सीधे है बारह सौ पचास का। समझो इस पार्ट को, दस शेयर खरीद रहे हो तो ये लॉस के हिसाब से आपका लॉस कितना हो गया बारह सौ पचास रुपए का। लेकिन अगर आप यहां पे सौ शेयर खरीदने का प्लान कर रहे हो तो आपका लॉस सीधे सीधे बारह हजार पचास हो जाएगा।
तो अब अपने आप से क्वेश्चन पूछिए, क्या इस कैपिटल में मैं बारह हजार पचास रुपए का, पांच सौ रुपए का लॉस लेने को तैयार हूं? बारह हजार पांच सौ। अगर आपको लग रहा है कि हाँ ये लॉस जो है वो सही है इस चीज के हिसाब से, तो फिर आप जाओगे। अगर आपको लगता है नहीं मैं इसमें अभी बारह हजार पांच सौ नहीं बल्कि इसका आधा छह हजार दो सौ पचास के आसपास का लॉस लेने को तैयार हूं, तब जाके इसमें क्वांटिटी आप फिर क्या करोगे, पचास सेलेक्ट करोगे। ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, ये एंट्री से पहले लॉस को डिफाइन करना, क्योंकि अगर आप यहाँ पे सौ पॉइंट का एक सौ पच्चीस पॉइंट का लॉस का प्लान कर रहे हो तो एटलीस्ट आपका जो टारगेट है वो होगा कितना होगा, अठारह सौ का सबसे पहला टारगेट होगा। तो उतना ही यहाँ पे जो है टारगेट जोन भी एटलीस्ट वन टू वन का तो मिले, तो पंद्रह सौ पचास से अठारह सौ आपका आता है ढाई सौ, तो ये आपका जो है टारगेट बड़ा है उस कैटेगरी में। और उससे ऊपर का टारगेट अगर देखा जाए तो तेईस सौ से पच्चीस सौ का आप आपको कि हाँ एक सौ पच्चीस के लॉस में ये टारगेट की तरफ जाता है, तो ये फेवरेबल टारगेट बन रहा है। तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो हमेशा रिस्क मैनेजमेंट को ध्यान में रखना है, और रिस्क मैनेजमेंट को जब हम ध्यान में रखते हैं तो ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है लॉस को समझना। तो यही रिस्क मैनेजमेंट है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। जनरली रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर बहुत, बहुत कम लोग बात करते हैं। देखिए मैं आपको यही कहता हूं, रिस्क मैनेजमेंट, लर्निंग की अवेयरनेस और रिस्क मैनेजमेंट की अवेयरनेस, ये अपने तक सीमित ना रखें, इसको स्प्रेड करते रहें, क्योंकि market is dynamic. Dynamic market में रिस्क मैनेजमेंट ही सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, चाहे आप मानो या ना मानो। और बड़े टाइम फ्रेम रिलायबल होते हैं, लेकिन बड़े टाइम फ्रेम में थोड़ा सा स्टॉप लॉस आपका दूर होता है, तो आपका पोजीशन साइज उसमें रिस्क मैनेजमेंट का काम करता है। तो पोजीशन साइज कम रख के हम उतने रिस्क को उस हिसाब से मिटिगेट करते हैं, तो वो इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो risk management is the key. और हमने आज बात करी जाइडस वेलनेस की। जाइडस वेलनेस से पहले अभी हमने आपके सामने एक और स्टॉक दिखाया था एशियन टाइल्स वाला, इसी तरीके की कंसोलिडेशन यहाँ पे भी देखने को मिली थी डेली टाइम फ्रेम पे, और उसके बाद बेहतरीन रैली। वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को और उम्मीद करता हूँ आपको समझ में जरूर आएगा। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, और इन वीडियोस के माध्यम से अगर आप कुछ सीखते हो तो कमेंट के थ्रू हमें भी मोटिवेट करते हैं, और लाइक जरूर किया कीजिए देखिए, ताकि हमें भी मोटिवेशन मिलती रहे। And thank you, thank you for watching the video.